अस्सलाम वालेकुम and good morning to all of you. तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Chalk and Duster Academy पे। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि ये वीडियो उन सभी एग्ज़ाम को नज़र में रखते हुए बनाई जा रही है जो आने वाले एग्ज़ाम में जैसे RPSC first grade, second grade, UP TGT PGT, NVS TGT PGT, D triple S B TGT PGT और UGC NET के लिए मुफीद और कारामद साबित हो। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। और आगे की मालूमात के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर nine zero four five double two zero four three two पर राब्ता कर सकते हैं। और आज का हमारा टॉपिक है Nasir Kazmi. तो Nasir Kazmi की पैदाइश 1925 ईस्वी और वफ़ात 1972 ईस्वी में हुई है। Nasir Kazmi की पैदाइश अम्बाला में हुई। इब्तदाई तालीम के बाद वो लाहौर चले गए, जहां तक़सीम हिंद के बाद उन्होंने मुस्तकिल सकूनत इख्तियार कर ली। लाहौर की अदबी फ़िज़ा में Nasir Kazmi की शायरी खूब चमकी। कुछ मुद्दत तक वो औराक़ नौ और हुमायूं के मुदीर भी रहे। सैंतालीस बरस की उम्र में जब उनकी शायरी शबाब पर थी, उनका इंतकाल हो गया। उनकी गज़लों के मशहूर मजमुए बर्ग नए उन्नीस सौ चौवन और दीवान उन्नीस सौ सत्तावन में शाये हुए। तीसरा मजमुआ पहली बारिश इंतकाल के बाद 1975 में शाये हुआ। इनकी नज़मों का मजमुआ निशात ख्वाब है। तनकीदी मज़ामीन और मुख्तसर नसरी तहरीरें खुश्क चश्मे के किनारे के नाम से यकजा कर दी गई हैं। Nasir Kazmi ने एक कथा कहानी सुर की छाया भी लिखी है। Nasir Kazmi की डायरी भी मुरत्तब करके शाये की जा चुकी है। Nasir Kazmi जदीद गज़ल के नुमाइंदा शायर तस्लीम किए जाते हैं। मीर तकी मीर की गज़ल से वो बराह रास्त भी मुतास्सिर हुए और उन्होंने ये असर फ़िराक़ गोरखपुरी के वास्ते से भी कबूल किया। उनकी गज़ल अपने धीमे लहजे, दबे दबे दर्द और जदीद तर्ज़ एहसास की वजह से मुमताज़ है। उन्होंने उर्दू गज़ल की दाखिलियत और दर दरो बीनी को बीसवीं सदी के यास अंगेज़ माहौल के साथ पेश किया है। अब Nasir Kazmi से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं। जैसे इनका असल नाम है नासिर रज़ा काज़मी और इनकी पैदाइश जो हुई है 1925 ईस्वी अम्बाला में हुई है और इनकी वफ़ात हुई है 1972 ईस्वी में लाहौर के पंजाब में, और जिसकी वजह थी कैंसर।
कलमी नाम या तखल्लुस इनका नासिर है और पहला रिसाला जो है इनका वो औराक़ नौ है। हाँ, इनका पहला रिसाला है औराक़ नौ और दूसरा रिसाला जो है वो है हुमायूं। हुमायूं रिसाले से भी इन्होंने वाबस्तगी की। हुमायूं रिसाला से Nasir Kazmi उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी तक जुड़े रहे। वालिद मोहम्मद सुल्तान काज़मी और उस्ताद जो हैं इनके हफीज़ होशियारपुरी हैं। अब इनकी गज़लों का मजमुआ है बर्गे नए, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है। दूसरा है दीवान और तीसरा है पहली बारिश। ये इनकी वफ़ात के बाद शाये हुआ है और ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है। इनकी नज़मों का मजमुआ है निशात ख्वाब और इनके ड्रामे हैं सुर की छाया। तो दोस्तों, आज का हमारा वीडियो यहीं तक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।